हेलो विवर्स, वेलकम टो अल्लिमिटेड क्रेशन्स आज मैं बनाने जा रही हूँ एक कुशन कवर, बिल्कुल हीजी मेथट से इसे आप आसानी से बना सकते हैं ये मैं 24 बाई 24 इंच की साइस का बना रही हूँ इसे आप अलग-अलग साइसे में बना सकते हैं इसमें मैं तीन तेरह की फैब्रिक का यूज़ करूँगी ये कॉटन सिल्क का फैब्रिक है, ये क्रेप फैब्रिक है ये कपड़ा मैंने पैडन क्रियेट करने के लिए लिया है ये कपड़ा मैंने लाइनिंग के लिया है तो आईए मैं नाना शुरू करते हैं सबसे पहले कुशन का फ्रांट कट कर लेते हैं, इसके लिए मैं 25 इंच पे निशान लगा रही हूँ, 25 इंच लंबाई और 25 इंच चड़ाई 24 इंच का कुशन रेडी करने के लिए हमें 25 पे इसले निशान लगाना पड़ेगा कि एक इंच सिलाई के लिए रखेंगे तो अब इसे कट कर लेते हैं, तो यह कुशन का फ्रांट पार्ट कट के रेडी हो चुका है, अब सेम साइज में इसकी लाइनिंग कट कर लेते हैं तो यह हमने lining कट कर लिए हैं अब इसे चारो तरब से बराबर करके जोर लेंगे यह back side का part करना है इसमें मैंने 25 पे ये निशान लगा के 4 इंच एक्स्ट्रा रखा है इसमें मैंने 4 इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लिया है ये 4 इंच एक्स्ट्रा इसलिये लिया है इसे ओरलैप करेंगे तो 25 इंच का अधा 12.5 इंच होता है तो उसमें हम निशान लगा लेंगे ये दो पार्ट में कटेगा एक किस्सा साड़े बारा इंच का और एक साड़े बारा प्लस चार इच तो आईए इसे कट कर लेते हैं तो मैंने कट करके रेडी कर लिया है अब मैं इसे सेट करके बता रहे हूँ कि कैसे सिलाई लगाते हैं इसमें बड़ा टुकड़ा नीचे रखना है और छोटे टुकड़े के उसके उपर overlap करना है इसके corners को हम मोड लेंगे दोनों साइट से बड़े टुकड़े को और छोटे टुकड़े दोने के corner को मोड़ेंगे और फिर चार तरह सिलाई लगा लेंगे तो बैक पार्ट के दोनों टुकड़ों के corners को मोड के सिलाई लगा लिया है एक एक साइट से यह मैंने front पार्ट पे lining अड़ कर दिया है और बैक पार्ट के दोनों corners को मोड लिया है अब इसे set करके बताती हूँ यह मैंने कुशन कवर का बैक पार्ट भी इसे set कर लिया है मैंने दोनों किनारों के सिलाई लगा लिए अब चारों तरब से इसे सिल लेते हैं यह हमारा कुशन कवर रेडी हो चुका है आप इसे पैटर्न क्रियेट करते हैं यह फैबिक मैंने पैटर्न के लिए लिया है इसे मैं फ्लाओर बनाऊंगी उसके लिए हमें सर्कल कट करना पड़ेगा इसके चारों तरब कच्चे टाके लगा लिए हैं अब इसके धागे को खीच के पोटली जैसा बनाएंगे और इसके फ्रिल को एडजस्ट करते हुए फ्लाओर का सेट दे देंगे इसे चारों तरब से खीच के अच्छे से सिलाई लगा लेंगे ताकि यह मजबूत हो जाए और फूले नहीं तो यह हमारा फ्लाओर तैयार है ऐसे हमें बहुत सारे बनाने पड़ेंगे तो हमने कुछ बना के रख लिए है अब फ्लाओर में बीट टक कर देती हूँ यह मैंने फ्लाओर में मीट्स अटाइच्ट कर लिए हैं ऐसे हमें सारे फ्लाओर में मीट्स अटाइच्ट करना पड़ेगा और इसमें स्टिच कर देते हैं तो हमारा कुछन कवर बनके तयार है देखिए कि इता सुन्दर दिख रहा है आप इसे एक बड़ बना के देखिए और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू फर वाचिंग